मद्यपरदेश के इंदौर में बुद्वार को कांग्रेस बधायक और पुरमंत्री जीथु पटवारी नगर निगम के स्वास्त अधिकारी से भिट गए उन्होंने स्वास्त अधिकारी को धकका दे दिया अधिकारी ने पटवारी परावधित्वा कारूप लगाते हुए थाने में मामला दर्ज कराया है हालागे कुछी घंटों बाद दोनों के पीज समझोता हो गया दरसल बुदवार को एक कारकरम के लिए पटवारी पालदा अलाके के दुरगा नगर आये थी उनके आने से पहले इस अलाके में नगर निगम की ओर से दवाईों का छिड़काव और साफसफाई होनी थी पटवारी तैसमे से पहले कारकरम के लिए पहुँच गए जब तक दवाई का छिड़काव नहीं किया गया था उन्होंने इस पर नाराजगे जताई और नगर निगम के स्वास्ता अधिकारी से उनकी कहा सुनी हो गई अधिकारी का आरूप है कि पटवारी ने उन्हें धक्का दिया है वहीं जानकारी के मुदाविक पहुचने के बाद जीतो पटवारी ने कारकरम शुरू करने को कहा तो नगर निगम की टीम ने बीजेपी नीता मधुवर्मा के आने तक के इंतजार करने को कहा पटवारी इसी बाद पर भड़क गए उनके स्वास्त अधिकारी से कहा सुनी हो और वधायक ने उन्हें धक्का दे दिया इसके बाद स्वास्त अधिकारी राजविन अगर थाने पहुचे जहां उन्होंने निगम के कई अन्य अधिकारी भी थाने पहुच गए इससे पहले की मामला तूल पकड़ता CSP BBS परिहार ने दोनों पक्षों के भी समझोते की ज परिहार ने बताया स्वास्त अधिकारी ने लिखेत आवेदन दिया है कि इस मामले में कोई कारवाई ना की जाए